दिल्ली सल्तनत। कुतुबुद्दीन ऐबक। प्रश्न एक, मोहम्मद गौरी भारत से गजनी लौटते समय अपने भारतीय साम्राज्य को किसे सौंप गया? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक को। प्रश्न दो, कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था? उत्तर, मोहम्मद गौरी का गुलाम एवं उसका सेनापति। प्रश्न तीन, भारत में गुलाम वंश की स्थापना किसने की? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। प्रश्न चार, गुलाम वंश की स्थापना कब हुई? उत्तर 1206 ईस्वी में। प्रश्न पाँच, कुतुबुद्दीन ऐबक किस जाति का था? उत्तर, तुर्क जाति का। प्रश्न छह, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? उत्तर, लाहौर। प्रश्न सात, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कौन कौन सी उपाधि धारण की थी? उत्तर, मलिक एवं सिपह सालार की। प्रश्न आठ, गुलाम वंश के किस शासक को लाख बख्श कहा जाता है? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक को। प्रश्न नौ, लाख बख्श का अर्थ क्या होता है? उत्तर, लाखों का दाता। प्रश्न दस, दिल्ली में कुतुब मीनार की नींव किस शासक ने रखी थी? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। प्रश्न ग्यारह, दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम नामक मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। पृष्ठ पचपन, प्रश्न बारह, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़े का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। प्रश्न तेरह, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बिहार तथा बंगाल पर अधिकार करने के लिए किसे भेजा था? उत्तर, बख्तियार खिलजी को। प्रश्न चौदह, दिल्ली का कुतुब मीनार किसकी स्मृति में बनाया गया है? उत्तर, प्रसिद्ध सूफी संत शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में। प्रश्न पंद्रह, लाहौर में चौगान यानी पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर किस शासक की मृत्यु हुई थी? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक की। प्रश्न सोलह, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कब हुई? उत्तर 1210 ईस्वी में। प्रश्न सत्रह, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के बाद गुलाम वंश का शासक कौन हुआ? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक का पुत्र आराम शाह। प्रश्न अठारह, आराम शाह को कहाँ की गद्दी पर बैठाया गया था? उत्तर, लाहौर की गद्दी पर। प्रश्न उन्नीस, किन लोगों ने आराम शाह के शासक बनने का विरोध किया था? उत्तर, दिल्ली के तुर्क सरदारों एवं नागरिकों ने। प्रश्न बीस, दिल्ली के तुर्क सरदारों ने किसे दिल्ली आमंत्रित कर राज्य सिंहासन पर बैठाया? उत्तर, इल्तुतमिश को। प्रश्न इक्कीस, आराम शाह और इल्तुतमिश के बीच हुए संघर्ष में किसकी पराजय हुई थी? उत्तर, आराम शाह की। इल्तुतमिश। प्रश्न एक, आराम शाह के बाद गुलाम वंश का शासक कौन हुआ? उत्तर, इल्तुतमिश। प्रश्न दो, इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? उत्तर, दिल्ली में। प्रश्न तीन, इल्तुतमिश दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? उत्तर 1211 ईस्वी में।
प्रश्न चार, गुलाम वंश का शासक बनने के पूर्व इल्तुतमिश कहाँ का सूबेदार था? उत्तर, बदायूं का। प्रश्न पाँच, इल्तुतमिश कौन था? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम और दामाद। प्रश्न छह, पहला तुर्क सुल्तान कौन था जिसने शुद्ध अरबी सिक्का चलवाया था? उत्तर, इल्तुतमिश। प्रश्न सात, गुलाम वंश के किस शासक ने अपने नाम से चांदी के सिक्के चलवाए थे? उत्तर, इल्तुतमिश ने। इस सिक्के को चांदी का टका कहा जाता था। पृष्ठ छप्पन। प्रश्न आठ, गुलाम वंश के किस शासक ने तांबे के जीतल यानी सिक्के चलवाए थे? उत्तर, इल्तुतमिश ने। प्रश्न नौ, गुलाम वंश के किस शासक ने इक्ता व्यवस्था का प्रचलन किया था? उत्तर, इल्तुतमिश ने। प्रश्न दस, गुलाम वंश के किस शासक ने तुर्कान ए चिहिलगानी प्रथा शुरू की थी? उत्तर, इल्तुतमिश ने। प्रश्न ग्यारह, तुर्कान ए चिहिलगानी का अर्थ क्या होता है? उत्तर, चालीस सरदारों का संगठन। प्रश्न बारह, दिल्ली में कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा करवाया था? उत्तर, इल्तुतमिश ने। प्रश्न तेरह, इल्तुतमिश ने कौन सी उपाधि धारण की थी? उत्तर, नासिर अमीर उल मोमिनीन। प्रश्न चौदह, गुलाम वंश के किस शासक के शासनकाल में मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां भारत आया था? उत्तर, इल्तुतमिश। प्रश्न पंद्रह, इल्तुतमिश की मृत्यु कब हुई? उत्तर, 1236 ईस्वी में। प्रश्न सोलह, इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, इल्तुतमिश का पुत्र सुल्तान रुकनुद्दीन फिरोज। प्रश्न सत्रह, सुल्तान रुकनुद्दीन फिरोज के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, इल्तुतमिश की पुत्री रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान। प्रश्न एक, रजिया सुल्तान दिल्ली की गद्दी पर कब बैठी? उत्तर, 1236 ईस्वी में। प्रश्न दो, कट्टरपंथी मुसलमानों ने रजिया सुल्तान को शासिका बनने पर क्यों विरोध किया था? उत्तर, क्योंकि रजिया सुल्तान एक स्त्री थी और कट्टरपंथियों के अनुसार स्त्री को पर्दे में रहना चाहिए। प्रश्न तीन, पहली मुस्लिम महिला कौन थी जिसे दिल्ली की गद्दी पर बैठाया गया? उत्तर, रजिया सुल्तान। प्रश्न चार, रजिया सुल्तान ने अमीर ए आखूर के पद पर किसे नियुक्त किया था? उत्तर, मलिक जमालुद्दीन याकूत को। प्रश्न पाँच, रजिया सुल्तान के विरुद्ध किसने विद्रोह किया था? उत्तर, अल्तूनिया ने। प्रश्न छह, सरहिंद भटिंडा के अक्तादार अल्तूनिया द्वारा किए गए विद्रोह को कुचलने के लिए किसे भेजा गया था? उत्तर, स्वयं रजिया सुल्तान। पृष्ठ सत्तावन। प्रश्न सात, इस विद्रोह का परिणाम क्या हुआ? उत्तर, दिल्ली के तुर्क अमीरों ने रजिया सुल्तान को बंदी बना लिया तथा इल्तुतमिश के तीसरे पुत्र मुइजुद्दीन बहराम शाह को दिल्ली का सुल्तान बना दिया। प्रश्न आठ, याकूत की हत्या किसने करवाई थी? उत्तर, दिल्ली के तुर्क सरदारों ने। प्रश्न नौ, रजिया सुल्तान की शादी किसके साथ हुई? उत्तर, भटिंडा के अक्तादार अल्तूनिया के साथ। प्रश्न दस, रजिया सुल्तान एवं अल्तूनिया की मृत्यु किस प्रकार हुई? उत्तर, बहराम शाह ने कैथल के समीप दोनों की हत्या कुछ डाकुओं द्वारा करवा दी। नासिरुद्दीन महमूद। प्रश्न एक, नासिरुद्दीन महमूद दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? उत्तर 1246 ईस्वी में। प्रश्न दो, नासिरुद्दीन महमूद ने राज्य की समस्त शक्ति किसे सौंपी थी? उत्तर, बलबन को। प्रश्न तीन, नासिरुद्दीन ने बलबन को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? उत्तर, उलूग खां की। प्रश्न चार, गुलाम वंश का कौन शासक टोपी की सिलाई कर जीवन निर्वाह करता था? उत्तर, नासिरुद्दीन महमूद। बलबन। प्रश्न एक, बलबन दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? उत्तर बारह ईस्वी में। प्रश्न दो, बलबन किसका गुलाम था? उत्तर, इल्तुतमिश का। प्रश्न तीन, बलबन का पूरा नाम क्या था? उत्तर, गयासुद्दीन बलबन। प्रश्न चार, गुलाम वंश का सबसे महान शासक कौन था? उत्तर, बलबन। प्रश्न पाँच, गुलाम वंश के किस शासक ने सिजदा और पैबोज की परंपरा शुरू की थी? उत्तर, बलबन ने। प्रश्न छह, गुलाम वंश के किस शासक ने नौरोज उत्सव प्रारंभ किया? उत्तर, बलबन। प्रश्न सात, चहलगान यानी चालीस तुर्की सरदारों को समाप्त किसने किया? उत्तर, बलबन ने। प्रश्न आठ, गुलाम वंश का वो कौन सा शासक था जिसने उत्तर में मंगोलों के आक्रमण से रक्षा की थी? उत्तर, बलबन ने। पृष्ठ अट्ठावन, प्रश्न नौ, बलबन का दरबारी कवि कौन था? उत्तर, फारसी कवि अमीर खुसरो एवं अमीर हसन। प्रश्न दस, अमीर खुसरो ने कौन सा वाद्य यंत्र का आविष्कार किया था? उत्तर, सरोद एवं सितार। प्रश्न ग्यारह, गुलाम वंश और किस नाम से जाना जाता है? उत्तर, ममलूक वंश के नाम से। प्रश्न बारह, बलबन की मृत्यु कब हुई? उत्तर, बारह सौ सत्तासी ईस्वी में। प्रश्न तेरह, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? उत्तर, शमसुद्दीन क्यूमर्स। प्रश्न चौदह, इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोलों ने किसके नेतृत्व में भारत पर आक्रमण किया था? उत्तर, चंगेज खां। प्रश्न पंद्रह, दिल्ली सल्तनत की आय का मुख्य स्रोत क्या था? उत्तर, खराज, जकात, जजिया एवं खम्स। खिलजी वंश। प्रश्न एक, गुलाम वंश की समाप्ति के बाद भारत में किस वंश की स्थापना हुई? उत्तर, खिलजी वंश। प्रश्न दो, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? उत्तर, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। प्रश्न तीन, खिलजी वंश की स्थापना कब हुई? उत्तर 1290 ईस्वी में। प्रश्न चार, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी कौन था? उत्तर, गुलाम वंश के शासनकाल में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी सेनापति था। उसने गुलाम वंश का अंतिम शासक शमसुद्दीन क्यूमर्स का वध कर दिल्ली के तख्त पर अधिकार कर लिया और खिलजी वंश की स्थापना की। प्रश्न पाँच, कौन शासक अपराधियों को सजा के बदले उपदेश देता था? उत्तर, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। प्रश्न छह, खिलजी वंश के शासक किस जाति के थे? उत्तर, तुर्क जाति के। प्रश्न सात, खिलजी वंश के किस शासक के शासनकाल में मंगोलों के प्रसिद्ध नेता हलाकू के पोते अब्दुल्लाह ने भारत पर आक्रमण किया था?
उत्तर, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। प्रश्न आठ, मंगोल नेता अब्दुल्ला के भारत आक्रमण को किसने विफल किया था? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी ने। प्रश्न नौ, उलूग खां मंगोल ने अपने समर्थकों के साथ कौन सा धर्म ग्रहण किया था? उत्तर, इस्लाम धर्म। पृष्ठ उनसठ। प्रश्न दस, नवीन मुसलमान कौन थे? उत्तर, इस्लाम धर्म ग्रहण करने के बाद उलूग खां मंगोल और उसके चार हज़ार समर्थकों को दिल्ली के समीप रहने की अनुमति दे दी गई थी, जो नवीन मुसलमान कहलाते थे। प्रश्न ग्यारह, जलालुद्दीन फिरोज की हत्या किसने और कब करवाई? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी के इशारे पर उसकी हत्या बारह सौ छियानबे ईस्वी में कर दी गई। प्रश्न बारह, अलाउद्दीन खिलजी कौन था? उत्तर, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का भतीजा और दामाद। प्रश्न तेरह, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न चौदह, अलाउद्दीन खिलजी सिंहासन पर कब बैठा? उत्तर, बारह सौ छियानबे ईस्वी में। प्रश्न पंद्रह, अलाउद्दीन खिलजी ने कौन सी उपाधि धारण की थी? उत्तर, सिकंदर सानी द्वितीय, यामीन उल खलीफा तथा नासिर ए अमीर उल मोमिनीन। प्रश्न सोलह, दिल्ली सल्तनत के किस शासक के शासनकाल में गुप्तचर सेवा काफ़ी सुदृढ़ थी? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न सत्रह, अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात विजय के लिए किसे भेजा था? उत्तर, उलूग खां एवं नुसरत खां को। प्रश्न अठारह, गुजरात में नुसरत खां ने मलिक काफुर यानी हिंद हिजड़ा को कितने दीनार में खरीदा था? उत्तर, एक हज़ार दीनार। प्रश्न उन्नीस, मलिक काफुर को और किस नाम से पुकारा जाता था? उत्तर, एक हज़ार दीनार में खरीदे जाने के कारण उसे हज़ार दीनारी भी कहा जाता था। प्रश्न बीस, चित्तौड़ की महारानी पद्मिनी ने जौहर क्यों दिखलाई थी? उत्तर, अलाउद्दीन की चित्तौड़ पर विजय के बाद चित्तौड़ के राजा राणा रतन सिंह शहीद हो गए, इसीलिए महारानी को ही जौहर दिखानी पड़ी। प्रश्न इक्कीस, अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का नाम बदलकर क्या रखा था? उत्तर, खिजराबाद। प्रश्न 22, दक्षिण भारत में प्रवेश करने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न 23, अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण भारत की विजय के लिए सेनापति बनाकर किसे भेजा था? उत्तर, मलिक काफुर को। प्रश्न 24, स्थायी सेना को संगठित करने वाला पहला शासक कौन था? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न 25, किस मुस्लिम शासक ने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को सख्ती से लागू किया था? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी ने। पृष्ठ साठ। प्रश्न 26, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अपने आप को मुल्लाओं के प्रभाव से दूर रखा? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न 27, किसके शासनकाल में दिल्ली के निकट बसे नवीन मुसलमानों का कत्लेआम हुआ था? उत्तर, अलाउद्दीन खिलजी के। प्रश्न 28, अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? उत्तर, दिल्ली के निकट सीरी में। प्रश्न उनतीस, अलाउद्दीन खिलजी की स्थापत्य कला के क्षेत्र में महत्वपूर्ण then क्या है? उत्तर, अलाई दरवाज़ा, सीरी का किला, हज़ार खंभा महल, जमैयत खाना मस्जिद। प्रश्न तीस, अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? उत्तर 1316 ईस्वी में। प्रश्न इकतीस, खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था? उत्तर, नासिरुद्दीन खुसरव शाह खिलजी। प्रश्न बत्तीस, खिलजी वंश ने कब से कब तक शासन किया? उत्तर 1290 ईस्वी से 1320 ईस्वी तक। तुगलक वंश। प्रश्न एक, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? उत्तर, गाजी मलिक या गयासुद्दीन तुगलक। प्रश्न दो, तुगलक वंश की स्थापना कब हुई थी? उत्तर 1320 ईस्वी में। प्रश्न तीन, गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में मंगोलों ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? उत्तर, उनतीस बार। प्रश्न चार, तुगलकाबाद की नींव किसने रखी थी? उत्तर, गयासुद्दीन तुगलक ने। प्रश्न पाँच, तुगलकाबाद कहाँ है? उत्तर, दिल्ली के निकट। प्रश्न छह, गयासुद्दीन तुगलक लगान के रूप में उपज का कितना भाग लेता था? उत्तर, एक बटे दस से एक बटे बारह भाग लेता था। प्रश्न सात, किस शासक की मृत्यु लकड़ी के घर गिरने से और कब हुई थी? उत्तर, गयासुद्दीन तुगलक की 1325 ईस्वी में। प्रश्न आठ, गयासुद्दीन तुगलक का उत्तराधिकारी कौन था? उत्तर, गयासुद्दीन का पुत्र मोहम्मद जूना खां। प्रश्न नौ, मोहम्मद जूना खां किस नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठा? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक। प्रश्न दस, मोहम्मद बिन तुगलक कब दिल्ली की गद्दी पर बैठा? उत्तर 1325 ईस्वी में। पृष्ठ इकसठ। प्रश्न ग्यारह, मोहम्मद बिन तुगलक ने दोआब के उपजाऊ प्रदेश में कितना कर लगाया था? उत्तर, उपज का पचास प्रतिशत। प्रश्न बारह, तुगलक वंश के किस शासक के शासनकाल में भयंकर अकाल पड़ा था? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक के। प्रश्न तेरह, मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए किस विभाग की स्थापना की थी? उत्तर, दीवाने कोही। प्रश्न चौदह, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी को दिल्ली से हटाकर कहाँ ले गया था? उत्तर, देवगिरी। प्रश्न पंद्रह, मोहम्मद बिन तुगलक ने देवगिरी का नया नाम क्या रखा था? उत्तर, दौलताबाद। प्रश्न सोलह, मोहम्मद तुगलक अपनी राजधानी को दौलताबाद से हटाकर फिर कहाँ ले गया था? उत्तर, वो दौलताबाद से फिर पुरानी राजधानी दिल्ली वापस ले गया। प्रश्न सत्रह, तुगलक वंश के किस शासक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक ने। प्रश्न अठारह, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक। प्रश्न उन्नीस, इब्न बतूता को अपना राजदूत बनाकर किसने चीन भेजा था? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक ने। प्रश्न बीस, सनकी बादशाह किसे कहा जाता था? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक को। प्रश्न इक्कीस, किसके शासनकाल में दक्कन में बहमनी राज्य की स्थापना हुई? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक।
प्रश्न 22 मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कब और कैसे हुई? उत्तर, तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में बीमार होने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। प्रश्न तेईस, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के बाद दिल्ली की राजगद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में। प्रश्न चौबीस, फिरोज शाह तुगलक कौन था? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक मोहम्मद बिन तुगलक का चचेरा भाई था। प्रश्न 25 फिरोज शाह तुगलक ने कौन कौन से प्रमुख नगरों की स्थापना की थी? उत्तर, हिसार, फिरोजाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर, फतेहाबाद। प्रश्न 26 सर्वप्रथम हिंदू ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने लगाया था? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक ने। प्रश्न 27 फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली में किस दुर्ग का निर्माण करवाया था? उत्तर, फिरोज शाह कोटल। प्रश्न 28 फिरोज शाह तुगलक ने कौन सी प्रसिद्ध नहर बनवाई थी? उत्तर, यमुना नगर। प्रश्न उनतीस, दिल्ली सल्तनत के इतिहास में किस शासक ने अपने आप को खलीफा का नायब घोषित किया था? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक ने। पृष्ठ बासठ। प्रश्न तीस, मध्यकालीन इतिहास में पहला कल्याणकारी शासक किसे कहा जाता है? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक को। प्रश्न इकतीस, फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु कब हुई? उत्तर, तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में। प्रश्न बत्तीस, फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक का पौत्र यानी पोता तुगलक शाह। प्रश्न तैतीस, तुगलक शाह के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, फिरोज शाह तुगलक का दूसरा पौत्र अबू बक्र। प्रश्न चौतीस, अबू बक्र के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, शहजादा मोहम्मद। प्रश्न पैंतीस, शहजादा मोहम्मद किस उपाधि के साथ दिल्ली की गद्दी पर बैठा? उत्तर, नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह। प्रश्न छत्तीस, नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह का पुत्र हुमायूं। प्रश्न सैंतीस, अलाउद्दीन सिकंदर शाह की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, नासिरुद्दीन महमूद शाह। प्रश्न अड़तीस, तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? उत्तर, नासिरुद्दीन महमूद शाह। प्रश्न उनतालीस, तुगलक वंश के किस शासक के बारे में कहा जाता था कि इनका शासन दिल्ली से पालम तक है? उत्तर, नासिरुद्दीन महमूद शाह। प्रश्न चालीस, किसके शासनकाल में तैमूरों यानी मंगोलों ने तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया था? उत्तर, नासिरुद्दीन महमूद शाह। प्रश्न इकतालीस, किसकी मृत्यु के बाद तुगलक वंश का अंत हो गया? उत्तर, नासिरुद्दीन महमूद शाह के। प्रश्न बयालीस, तुगलक वंश का अंत कब हुआ? उत्तर, 1412 ईस्वी में। प्रश्न तैतालीस, तुगलक वंश के पतन के बाद दिल्ली की गद्दी पर किस वंश का शासन स्थापित हुआ? उत्तर, सैयद वंश का।
विजयनगर राज्य। प्रश्न एक, सल्तनत काल में दक्षिण भारत में किस नए हिंदू राज्य का उदय हुआ? उत्तर, विजयनगर राज्य का। प्रश्न दो, विजयनगर राज्य के उदय के समय तुगलक वंश का कौन सा सुल्तान भारत पर शासन कर रहा था? उत्तर, मोहम्मद तुगलक। प्रश्न तीन, किस राज्य को मध्य युग का प्रथम हिंदू साम्राज्य माना जाता है? उत्तर, विजयनगर को। पृष्ठ तिरसठ, प्रश्न चार, विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की थी? उत्तर, हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने। प्रश्न पाँच, विजयनगर राज्य की स्थापना कब हुई? उत्तर, 1336 ईस्वी में। प्रश्न छह, विजयनगर राज्य की राजधानी कहाँ थी? उत्तर, विजयनगर। प्रश्न सात, विजयनगर किस नदी के किनारे बसा था? उत्तर, तुंगभद्रा नदी के किनारे। प्रश्न आठ, विजयनगर राज्य कहाँ तक फैला हुआ था? उत्तर, कृष्णा नदी से कन्याकुमारी तक। प्रश्न नौ, हरिहर एवं बुक्का किसके पुत्र थे? उत्तर, होयसल राज्य के प्रधान संगमा के पुत्र थे। प्रश्न दस, हरिहर एवं बुक्का ने जिस साम्राज्य की स्थापना की उसका नाम क्या दिया था? उत्तर, अपने पिता के नाम पर संगम राजवंश। प्रश्न ग्यारह, संगम वंश का प्रथम शासक कौन था? उत्तर, हरिहर प्रथम। प्रश्न बारह, हरिहर प्रथम ने कब से कब तक शासन किया? उत्तर, 1336 ईस्वी से 1356 ईस्वी तक। प्रश्न तेरह, हरिहर प्रथम की मृत्यु के बाद विजयनगर की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, बुक्का प्रथम। प्रश्न चौदह, बुक्का प्रथम ने कब से कब तक शासन किया? उत्तर, 1356 ईस्वी से 1377 ईस्वी तक। प्रश्न पंद्रह, बुक्का प्रथम की मृत्यु के बाद विजयनगर की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, हरिहर द्वितीय। प्रश्न सोलह, किसके शासनकाल में इटली यात्री निकोलो कांटी विजयनगर की यात्रा पर आया था? उत्तर, देवराय प्रथम। प्रश्न सत्रह, देवराय प्रथम की मृत्यु के बाद विजयनगर की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, देवराय द्वितीय। प्रश्न अठारह, देवराय द्वितीय के दरबार में तेलुगु कवि कौन था? उत्तर, श्रीनाथ। प्रश्न उन्नीस, फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? उत्तर, देवराय द्वितीय। प्रश्न बीस, विजयनगर राज्य का सबसे शक्तिशाली एवं प्रतापी राजा कौन था? उत्तर, कृष्णदेव राय। प्रश्न इक्कीस, कृष्णदेव राय ने किस प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की थी? उत्तर, अमुक्त माल्यता। प्रश्न बाईस, अमुक्त माल्यता किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है? उत्तर, तमिल में। पृष्ठ चौसठ, प्रश्न तेईस, पश्चिमी तट पर विजयनगर साम्राज्य का प्रमुख व्यापारी पत्तन कौन सा था? उत्तर, कालीकट। प्रश्न चौबीस, कृष्णदेव राय ने कौन सी उपाधि धारण की थी? उत्तर, यवन राज स्थापनाचार्य। प्रश्न 25 साहित्य के क्षेत्र में कृष्णदेव राय के काल को तेलुगु साहित्य का कौन सा युग कहा गया है? उत्तर, क्लासिकी युग। प्रश्न 26 किस युद्ध के बाद विजयनगर राज्य का पतन हो गया? उत्तर, तालीकोट के युद्ध के बाद। प्रश्न 27 तालीकोट का युद्ध कब और किन दो राज्यों के बीच लड़ा गया था? उत्तर 1565 ईस्वी में विजयनगर और बहमनी राज्यों के बीच। बहमनी राज्य। प्रश्न एक, बहमनी राज्य का उदय कब हुआ? उत्तर तेरह ईस्वी में। प्रश्न दो, बहमनी राज्य की स्थापना किसने की थी? उत्तर, हसन गंगू ने। प्रश्न तीन, हसन गंगू ने कौन सी उपाधि धारण की थी? उत्तर, अलाउद्दीन बहमन शाह। प्रश्न चार, तुगलक वंश के किस शासक के शासनकाल में बहमनी राज्य की स्थापना हुई थी? उत्तर, मोहम्मद बिन तुगलक। प्रश्न पाँच, बहमनी राज्य की राजधानी कहाँ थी? उत्तर, गुलबर्गा। प्रश्न छह, बहमन शाह ने अपने राज्य को कितने भागों में बांटा था? उत्तर, चार भागों में, गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार तथा बीदर। प्रश्न सात, बहमनी राज्य के विभिन्न भागों को क्या कहा जाता था? उत्तर, तर्फ। प्रश्न आठ, बहमन शाह की मृत्यु कब हुई? उत्तर, तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में। प्रश्न नौ, बहमन शाह की मृत्यु के बाद गुलबर्गा की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, मोहम्मद शाह प्रथम। प्रश्न दस, बहमनी राज्य का सबसे प्रतापी शासक कौन था? उत्तर, फिरोज शाह। प्रश्न ग्यारह, किस शासक ने भीमा नदी के तट पर नवीन नगर फिरोजाबाद की स्थापना की थी? उत्तर, फिरोज शाह ने। प्रश्न बारह, किस शासक के शासनकाल में बहमनी राज्य की राजधानी गुलबर्गा से हटाकर बीदर ले जाया गया था? उत्तर, अहमद शाह के। पृष्ठ पैंसठ। प्रश्न तेरह, अहमद शाह ने बीदर का नया नाम क्या रखा? उत्तर, मोहम्मदाबाद। प्रश्न चौदह, इतिहास में अहमद शाह बली या संत अहमद का उल्लेख किस शासक के लिए मिलता है? उत्तर, फिरोज शाह के लिए। प्रश्न पंद्रह, किस शासक के शासनकाल में बहमनी राज्य अपने चरमोत्कर्ष पर था? उत्तर, मोहम्मद शाह तृतीय। प्रश्न सोलह, मोहम्मद शाह तृतीय के शासनकाल में बहमनी राज्य की उन्नति के पीछे किसका हाथ था? उत्तर, महमूद गवा का, जो मोहम्मद शाह तृतीय का प्रधानमंत्री था। प्रश्न सत्रह, बहमनी राज्य का अंतिम शासक कौन था? उत्तर, कलीमुल्लाह। प्रश्न अठारह, बहमनी राज्य किन पाँच स्वतंत्र राज्यों में बंट गया? उत्तर, बीजापुर, अहमदनगर, बरार, गोलकोंडा, बीदर। प्रश्न 19 पाँच स्वतंत्र राज्यों में किसका सबसे महत्वपूर्ण स्थान था? उत्तर, बीजापुर का। प्रश्न 20 बीजापुर में आदिलशाही वंश की स्थापना किसने और कब की? उत्तर, यूसुफ आदिल शाह ने चौदह ईस्वी में। प्रश्न 21 आदिलशाही वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन था? उत्तर, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय। प्रश्न 22 गरीबों के प्रति उदार दृष्टिकोण रखने के कारण इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को क्या कहा जाता था? उत्तर, अबला बाबा। प्रश्न तेईस, विद्वानों को संरक्षण देने के कारण इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को क्या कहा जाता था? उत्तर, जगत गुरु। प्रश्न 24 प्रसिद्ध हिंदी कविता की पुस्तक किताब ए नौरस की रचना किसने की? उत्तर, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय। प्रश्न 25 तारीख ए फरिश्ता की रचना किसके शासनकाल में हुई? उत्तर, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय के। प्रश्न 26 नौरसपुर नामक नगर की स्थापना किसने की थी? उत्तर, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय ने। प्रश्न 27 झंझरी मस्जिद एवं काली मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय ने। प्रश्न 28 गोल गुंबद मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर, आदिल शाही वंश के आदिल शाह ने। प्रश्न उनतीस, बीजापुर के आदिलशाही वंश का अंतिम शासक कौन था? उत्तर, सिकंदर आदिल शाह। पृष्ठ छाछठ। प्रश्न तीस, औरंगज़ेब ने बीजापुर को मुगल साम्राज्य में कब मिला लिया था? उत्तर, सोलह ईस्वी में। इस प्रकार आदिलशाही वंश का अंत हो गया। प्रश्न इकतीस, अहमदनगर में निज़ाम शाही वंश की स्थापना किसने की थी? उत्तर, मलिक अहमद ने। प्रश्न बत्तीस, अहमदनगर में निज़ाम शाही वंश की स्थापना कब हुई थी? उत्तर 1490 ईस्वी में। प्रश्न तैतीस, अहमदनगर शहर की स्थापना किसने और कब की थी? उत्तर, मलिक अहमद ने और चौदह ईस्वी में। प्रश्न चौतीस, मलिक अहमद ने किस नगर को अपनी राजधानी बनाया? उत्तर, अहमदनगर को। प्रश्न पैंतीस, अहमदनगर का दुर्ग तथा कासिम खां का महल का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर, अहमद निज़ाम शाह ने। प्रश्न छत्तीस, अहमदनगर शहर में स्थित बाग ए रोजा में किसका मकबरा है? उत्तर, अहमद शाह निज़ाम शाह का। प्रश्न सैंतीस, अहमद निज़ाम शाह ने किसकी सलाह पर एक महल एवं उद्यान बाग ए हस्त बहिस्त का निर्माण करवाया था? उत्तर, सलावत खां गुराजी। प्रश्न अड़तीस, हुसैनाबाद नामक शहर की स्थापना किसने की थी? उत्तर, हुसैन निज़ाम शाह द्वितीय ने। प्रश्न उनतालीस, बरार के इमाद शाही वंश की स्थापना कब और किसने की थी? उत्तर 1490 ईस्वी में फतेह उल्लाह इमाद शाह ने। प्रश्न 40 किस मुगल शासक ने इसे अपने साम्राज्य में मिला लिया? उत्तर, अकबर ने पंद्रह ईस्वी में। प्रश्न इकतालीस, बीदर में बरीद शाही वंश की स्थापना कब और किसने की थी? उत्तर 1526 ईस्वी में और अमीर अली बरीद ने। प्रश्न बयालीस, गोलकोंडा में कुतुबशाही वंश की स्थापना किसने और कब की थी? उत्तर 1512 ईस्वी में कुली कुतुब शाह ने। प्रश्न तैतालीस, गोलकोंडा को किस मुगल शासक ने अपने साम्राज्य में मिला लिया था? उत्तर, औरंगज़ेब ने सोलह ईस्वी में। पृष्ठ सड़सठ, सूफी एवं भक्ति आंदोलन। प्रश्न एक, सूफी का क्या तात्पर्य है? उत्तर, सूफियों ने ईश्वर को अदृश्य, संपूर्ण वास्तविकता और शाश्वत सौंदर्य के रूप में माना। सूफी संत ईश्वर को प्रियतम एवं स्वयं को प्रियतमा मानते हैं तथा उन्हें विश्वास है कि ईश्वर की प्राप्ति प्रेम से की जा सकती है। प्रश्न दो, मोहम्मद गौरी के साथ कौन सूफी भारत आए थे? उत्तर, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, जिन्होंने यहाँ चिश्तिया परंपरा की स्थापना की। नंबर तीन, मुरीद। जो लोग सूफी संतों से शिष्यता ग्रहण करते हैं, उन्हें मुरीद कहा जाता है। नंबर चार, पीर। जो लोग सूफी धर्म के उपदेशों को अपने मुरीदों को शिक्षा के रूप में देते हैं, उन्हें पीर कहा जाता है। नंबर पाँच, खानकाह। सूफी जिन आश्रमों में निवास करते हैं, उसे खानकाह कहा जाता है। नंबर छह, ख्वाजा बख्तियार काकी। वे इल्तुतमिश के समकालीन थे, इनका मकबरा दिल्ली में है। नंबर सात, हज़रत निजामुद्दीन औलिया। ये भारत के प्रसिद्ध सूफी संत थे। हिंदू एवं मुस्लिम समान रूप से इनका आदर करते थे। इनका मकबरा दिल्ली में है। नंबर आठ, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ये सुल्तान हिंद के नाम से प्रसिद्ध हैं। अपने जमाने के सर्वाधिक लोकप्रिय सूफी संत थे। इनका मकबरा अजमेर में है। नंबर नौ, शेख सलीम चिश्ती। ये अकबर के समकालीन थे। अकबर ने संतान के लिए इसी प्रसिद्ध सूफी संत के दरगाह में मन्नत मानी थी। नंबर दस, बहाउद्दीन जकारिया। इनका संबंध मुल्तान से था। ये एक प्रसिद्ध सूफी संत थे। इनका मकबरा मुल्तान में है। नंबर ग्यारह, सैयद मोहम्मद गेसु दराज। ये गुलबर्गा यानी कर्नाटक के प्रसिद्ध सूफी संत थे। नंबर बारह, बाबा फरीद। ये अपने समय के प्रसिद्ध सूफी संत थे। इनका मकबरा पाकिस्तान के लाहौर शहर में है। नंबर तेरह, शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी। ये बांग्लादेश के प्रसिद्ध सूफी संत थे। नंबर चौदह, अब्दुल कादिर जीलानी। ये विश्व प्रसिद्ध सूफी संत थे। इनका मकबरा बगदाद यानी इराक में है। नंबर पंद्रह, शेख शरफुद्दीन यहिया मनेरी। इनका पूरा नाम मखदूम उल मुल्क शेख यहिया मनेरी था। इनका मकबरा बिहार शरीफ बिहार में है। नंबर सोलह, शाह आलम बुखारी। शाह आलम बुखारी गुजरात के प्रसिद्ध सूफी संत थे। नंबर सत्रह, मलिक मोहम्मद जायसी। ये एक प्रसिद्ध सूफी संत थे। इन्होंने पद्मावत नामक प्रसिद्ध पुस्तक की रचना की। नंबर अठारह, शंकराचार्य। शंकराचार्य केरल के रहने वाले थे। उन्होंने अद्वैतवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उन्होंने देश के चारों कोने में एक एक मठ स्थापित किया। नंबर उन्नीस, रामानुज। रामानुज दक्षिण भारत के प्रसिद्ध वैष्णव भक्त थे। उन्होंने भक्ति मार्ग का उपदेश दिया। उनका विश्वास था कि सच्चे मन से ईश्वर को समर्पित करने से मुक्ति का मार्ग मिलता है। नंबर बीस, रामानंद। भक्ति आंदोलन को दक्षिण से उत्तर भारत लाने का श्रेय रामानंद को ही जाता है। उन्होंने एकेश्वरवाद की बात करते हुए राम की उपासना की बात कही। हिंदी में उपदेश देने वाले वे प्रथम वैष्णव संत थे। पृष्ठ अड़सठ। नंबर 21 कबीर। एक महान समाज सुधारक के रूप में उन्होंने समाज में व्याप्त हर तरह की बुराइयों के विरुद्ध संघर्ष किया। उन्होंने राम, रहीम, हजरत, अल्लाह को एक ही ईश्वर के अनेक रूप माना। उन्होंने एकेश्वरवाद में आस्था एवं निराकार ब्रह्म की उपासना को महत्व दिया। उन्होंने अपने संदेश को अपने दोहों के माध्यम से जनसाधारण के सम्मुख प्रस्तुत किया। नंबर 22 नामदेव। नामदेव महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के अग्रणी नेता थे। उन्होंने धार्मिक भेदभाव का विरोध किया और प्रेम भाव से ईश्वर भक्ति कर ईश्वर प्राप्ति का उपदेश दिया। नंबर तेईस, चैतन्य। बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक भक्ति मार्ग का अनुसरण करते हुए कृष्ण भक्ति पर विशेष बल दिया। नंबर चौबीस, तुलसीदास। तुलसीदास हिंदी साहित्य के बहुत बड़े कवि थे और उन्होंने विश्व प्रसिद्ध रामचरित मानस की रचना की। नंबर पच्चीस, संत तुकाराम। संत तुकाराम का संबंध महाराष्ट्र से है। उन्होंने भक्तिभाव से ईश्वर की प्राप्ति का उपदेश दिया। नंबर 26 रैदास। रैदास रामानंद के शिष्यों में से एक थे। भक्ति भाव के उपासक रैदास ने हिंदू एवं मुसलमान में कोई भेद नहीं किया। नंबर 27 मीराबाई। मीराबाई का संबंध राजस्थान से था। वे भोग विलास का जीवन त्याग कर सच्चे मन से भगवान श्री कृष्ण की भक्तिनी बन गईं और एक दिन हरि दर्शन की प्यासी मीरा विष का प्याला पी गईं। नंबर 28 गुरु नानक। पंजाब में भक्ति आंदोलन को सफल बनाने का श्रेय गुरु नानक को है। वे सिख धर्म के संस्थापक एवं प्रथम गुरु थे। इनकी वाणी को सिखों के धार्मिक ग्रंथ में संकलित किया गया है। नंबर उनतीस, ज्ञानेश्वर। ज्ञानेश्वर का संबंध महाराष्ट्र से था। उन्होंने गीता को मराठी भाषा में रूपांतरित किया। नंबर तीस, सूरदास। सूरदास का संबंध आगरा से था। वे नेत्रहीन कवि थे और उनकी रचनाओं में कृष्ण भक्ति का रस मिलता है। उनका प्रसिद्ध ग्रंथ सूर सागर है। इसमें उन्होंने कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया है। सैयद वंश। प्रश्न एक, तुगलक वंश का अंत किस प्रकार हुआ? उत्तर, तैमूर लंग जो कि एक मंगोल था के आक्रमण से तुगलक वंश का अंत हुआ। नंबर दो, तैमूर लंग ने भारत से लौटते समय अपना वॉइसराय किसे नियुक्त किया था? उत्तर, खिज्र खां को। प्रश्न तीन, तुगलक वंश के किस शासक को हटाकर खिज्र खां दिल्ली की गद्दी पर बैठा और कब? उत्तर, महमूद तुगलक को 1414 ईस्वी में। प्रश्न चार, सैयद वंश की स्थापना किसने की थी? उत्तर, खिज्र खां। प्रश्न पाँच, खिज्र खां ने कौन सी उपाधि धारण की थी? उत्तर, रैयत ए आला। प्रश्न छह, खिज्र खां ने अपने आप को किसका प्रतिनिधि बताया था? उत्तर, तैमूर लंग के लड़के शाहरुख का। पृष्ठ उनहत्तर। प्रश्न सात, सैयद वंश की राजधानी कहाँ थी? उत्तर, दिल्ली में। प्रश्न आठ, तैमूर लंग ने खिज्र खां को कहाँ का शासक नियुक्त किया था? उत्तर, मुल्तान, लाहौर एवं दीपालपुर का। प्रश्न नौ, खिज्र खां की मृत्यु कब हुई थी? उत्तर 1421 ईस्वी में। प्रश्न दस, खिज्र खां की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन आसीन हुआ? उत्तर, खिज्र खां का पुत्र मुबारक शाह। प्रश्न ग्यारह, मुबारक शाह ने किस नए नगर का निर्माण करवाया था? उत्तर, मुबारकाबाद। प्रश्न बारह, याहिया बिन अहमद सरहिंदी किसके दरबार में आश्रय पाते थे? उत्तर, मुबारक शाह। प्रश्न तेरह, याहिया बिन अहमद सरहिंदी ने किस पुस्तक की रचना की थी? उत्तर, तारीख ए मुबारक शाही। इससे मुबारक शाह के शासनकाल के विषय में जानकारी मिलती है। प्रश्न चौदह, मुबारक शाह की मृत्यु कब हुई? उत्तर, चौदह ईस्वी में। प्रश्न पंद्रह, मुबारक शाह की मृत्यु किस प्रकार हुई थी? उत्तर, उसके वजीर सरवर उल मुल्क ने षड्यंत्र द्वारा उसकी हत्या उस समय करवा दी जब वो अपने द्वारा निर्मित नए नगर का निरीक्षण कर रहा था। प्रश्न सोलह, मुबारक शाह की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, मुबारक शाह का भतीजा मोहम्मद शाह। प्रश्न सत्रह, मोहम्मद शाह ने कब से कब तक शासन किया? उत्तर, 1434 ईस्वी से 1445 ईस्वी तक। प्रश्न अठारह, मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, मोहम्मद शाह का पुत्र अलाउद्दीन आलम शाह। प्रश्न उन्नीस, सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? उत्तर, अलाउद्दीन आलम शाह। प्रश्न 20, सैयद वंश की समाप्ति के बाद दिल्ली पर किस नए वंश का शासन स्थापित हुआ? उत्तर, लोदी वंश का। प्रश्न 21, सैयद वंश ने दिल्ली पर कब से कब तक शासन किया? उत्तर, 1414 ईस्वी से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी।
तक।
लोदी वंश। प्रश्न एक, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? उत्तर, बहलोल लोदी। प्रश्न दो, बहलोल लोदी ने लोदी वंश की स्थापना कब की थी? उत्तर, चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में। पृष्ठ सत्तर। प्रश्न तीन, दिल्ली में प्रथम अफगान राज्य का संस्थापक कौन था? उत्तर, बहलोल लोदी। प्रश्न चार, बहलोल लोदी की राजधानी कहाँ थी? उत्तर, दिल्ली में। प्रश्न पाँच, बहलोल लोदी किस नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठा? उत्तर, बहलोल शाह गाजी। प्रश्न छह, लोदी वंश के किस शासक ने जौनपुर के शर्की सुल्तानों को परास्त कर उसे दिल्ली में मिला लिया था? उत्तर, बहलोल लोदी ने। प्रश्न सात, बहलोल लोदी की मृत्यु कब हुई? उत्तर, चौदह सौ नवासी ईस्वी में।
प्रश्न आठ, बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? उत्तर, बहलोल लोदी का पुत्र निजाम खां। प्रश्न नौ, निजाम खां किस उपाधि के साथ एवं दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? उत्तर, उपाधि थी सुल्तान सिकंदर शाह और चौदह सौ नवासी ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर बैठा। प्रश्न दस, पंद्रह सौ चार ईस्वी में आगरा नगर की नींव किसने रखी थी? उत्तर, सिकंदर लोदी ने। प्रश्न ग्यारह, गजे सिकंदरी का प्रचलन किसने करवाया था? उत्तर, सिकंदर लोदी ने। प्रश्न बारह, लोदी वंश का सर्वाधिक सफल शासक कौन था? उत्तर, सिकंदर लोदी। प्रश्न तेरह, गजे सिकंदरी का उपयोग किस काम में होता था? उत्तर, भूमि मापने के काम में। प्रश्न चौदह, लोदी वंश के किस शासक ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया? उत्तर, सिकंदर लोदी ने। प्रश्न चौदह, सिकंदर लोदी की मृत्यु कब हुई? उत्तर, 1517 ईस्वी में। प्रश्न सोलह, सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद आगरा के सिंहासन पर कौन बैठा? उत्तर, सिकंदर लोदी का पुत्र इब्राहिम लोदी। प्रश्न सत्रह, इब्राहिम लोदी के विरुद्ध आक्रमण करने के लिए बाबर को किसने आमंत्रित किया था? उत्तर, पंजाब के शासक दौलत खान लोदी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान ने। प्रश्न अठारह, इब्राहिम लोदी एवं बाबर के मध्य घमासान युद्ध कब हुआ था? उत्तर, 1526 ईस्वी में पानीपत के मैदान में बाबर विजयी हुआ तथा उसने लोदी वंश का अंत करके मुगल साम्राज्य की नींव डाली। पृष्ठ इकहत्तर।